दोस्तों अभी अभी बीएसएफ ने अपना ट्रेड्समैन का जो एडमिट कार्ड है उससे जारी कर दिया है। फर्स्ट फेज एग्जामिनेशन का जो एडमिट कार्ड है जो कि पीएसटी और पीईटी के लिए है, उससे आप कैसे डाउनलोड करेंगे जिसकी पूरी जानकारी इस video में बताई जाएगी। एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए आपको अपने मोबाइल या लैपटॉप में जो भी ब्राउजर है उसे ओपन करना है, गूगल में सर्च करना है Online Update STM. जैसे ही आप इतना लिखकर सर्च करते हैं आपके सामने फर्स्ट Website मिलता है online update S T M dot in का, जिस पर आपको क्लिक करना है और नीचे स्क्रॉल कर कर आपको आना है। एडमिट कार्ड वाले सेक्शन में आपको मिल जाता है BSF tradesman constable tradesman का एडमिट कार्ड डाउनलोड करने का डायरेक्ट लिंक आपको उपलब्ध करा दी गई है, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद नीचे आएंगे, यहाँ पर पूरी जानकारी आपको बताई गई, पूरे जानकारी जैसे एडमिट कार्ड पे क्या क्या अंकित होगी वो भी आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। साथ ही साथ आप चाहे तो इसका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो भी आप यहाँ पर डाउनलोड कर कर पूरी जानकारी देख सकते हैं। क्योंकि कैंडिडेट के मन में लगातार कंफ्यूजन थे कि सर हमारा पहले रिटेन होगा, तो ऐसा नहीं है, पहले आपका पीएसटी और पीईटी होगा, उसके बाद आपका रिटेन एग्जाम होगा, फिर आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। तो फिलहाल अभी आपका जो एडमिट कार्ड है आपका पीटी और पीएसटी का आया है, तो डायरेक्ट लिंक आपको मिलता है जिस पर क्लिक करना है, यहाँ पर रिडायरेक्ट करेगा। फॉर्म भरते समय जो आपने ईमेल आईडी दिया होगा उसको डालेंगे, पासवर्ड जो आपको मिला है उसको डालेंगे, यहाँ पर टिक करना है और नीचे में एक ऑप्शन लॉगिन का मिलता है जिस पर क्लिक करेंगे। बहुत सारे कैंडिडेट को पासवर्ड नहीं पता होगा तो पासवर्ड फॉरगेट करने का लिंक दिया गया जिससे आप पासवर्ड फॉरगेट कर लेंगे। लॉगिन करने के बाद यहाँ पर आपको एक एक्शन का बटन मिलता है जिस पर आपको क्लिक करना है और नीचे में देखेंगे एक ऑप्शन मिल जाएगा प्रिंट एडमिट कार्ड का, जिस पर आपको क्लिक करना है और आपके सामने आपका जो पीटी और पीएसटी का जो एडमिट कार्ड है वो खुलकर आएगा, जिससे आप डाउनलोड कर लेंगे और इसमें आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी कि आपका जो कब आपका पीटी पीएसटी होने वाली है, क्या टाइमिंग है, वो पूरी जानकारी आप इससे देखकर आप जा सकते हैं और सभी गाइडलाइन भी इस पर आपको मेंशन की गई है जिसको आप फॉलो करके अवश्य जाएंगे। धन्यवाद।